ये विडियो बहुत ही खास होना वाइप जैसे कि आज के इस वीडियो में आगर आप सोझ रहे एक एम्प्लिफाइर से हम चार टोप चलाते जैसा कि लाइक प्रोग्राम पे या सुंदर कान जागरे देगी रमाइण में कहीं पे चलाने के लिए एक एम्प्लिफाइर आपके जो ही टोप चलानी का option होता है जैसे कि उसके back panel में आप देखेंगे भाई जो भी amplifier आप यूज कर रहे हैं 1000W या 1500W या 500W जो भी 800W amplifier आप यूज करेंगे उसके back panel के setting में आप देखेंगे भाई जैसे कि बोट और यहीं तीन आप्सवन एक चला सकते हैं जैसे कि सिंगल इस्पीकर वाला और यहीं पर दोप चला सकते हैं और उसमें औप्सवन नहीं दिया रहा था जैसे कि चांट चलाने के लिए और इसमें आपको वन और त देखने को मिल जाज है इस एखने के समय पूर की लोगा डवर वाल वशाल rap ब reass और झेल सब्मया पर लिकार अचलााक लिए तो आप सकते और इस्पेम दोखाएं लिए गयाएं हैं तो चली वीडियो को बीने देर के वही श्टाइब करते हैं और चैनल पे नए उसे चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेना वाइब पर ले लिए जैसा कि आपको समझाने के लिए दो यहां पे ले लिए जैसा कि नॉर्मल एप लोग यह यूज करते हैं जैसा कि आपको अच्छे से मालूम चल सके इसलिए इस एंप्लिफार को लिए है जैसा कि इस एंप्लिफार पे हम 2 टोब चला सकते हैं और इस एंप्लिफार पे हम 4 टोब चला सकते हैं 12 इंची का लाइब प्रोग्राम में यह कहीं पे चलाना हो भाई काफी बेस्ट जैसा कि sound quality निकाल के देता है तो चलिए हम back panel में आपको समझाते हैं जैसा कि 2 ohm और 4 ohm एक टोम हमको कैसे देखने को मिलेगा जैसा कि उपर का amplifier आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी amplifier अगर आप यूज कर रहें तो यहाँ पे आप देखेंगे भाई कुछ ऐसे ही setting आपको देखने को मिलेगा एक common देखने को मिल जाते है जो black होता है और जैसा कि एक यहाँ पे देखेंगे भाई 2 ohm और एक 4 ohm जैसा कि यही option आपको देखने को मिलेगा आप चाहिए जो amplifier लिए हैं तो यही आपको option देखने को मिलेगा 2 ohm 4 ohm जैसा कि 2 ohm पे हम 2 ohm चला सकते हैं और 4 ohm पे भाई हम 1 एक टोप चला सकते हैं जैसा कि dual speaker वाला एक टोप और जैसा कि इस पे हम dual speaker वाला दो टोप चला सकते हैं तो हमारा simple amplifier यही होता है जो को भाई 100% से 90% amplifier में यही हमको option देखने को मिलता 2 ohm 4 ohm जैसा कि एक amplifier से हम 2 ohm चला सकते हैं तो चलिए बात करते हैं studio plus के इस 1000 watt के amplifier के बार amplifier में जैसा कि studio plus के इस amplifier में आप देखेंगे जैसे कि यह common होता है और एक यहां पे देखेंगे 1 ohm और 2 ohm का यही दो option देखने को मिलता है जैसा कि अगर आप 2 ohm चला रहे तो भाई यहां पे चलाएंगे जैसा कि 2 ohm पे चलाना चाहे तो भाई 2 ohm आप चला सकते हैं और 4 ohm देखने को मिलता है जैसा कि live program या कहीं पर बजाना हो भाई 1 ohm पे हम 4 ohm चला सकते हैं और sound quality काफी जबर जस निकाल के देगा तो आइफो की वाप को अच्छी से मालूम चलेगे हो जैसा कि इन दुन amplifier के बारे में जैसा कि इस amplifier में और इस amplifier में फर्क कितना होता है इस amplifier पे ह हम दो चला सकते हैं और इस amplifier पर हम 4 चला सकते हैं इस टूडियो प्लस का यह amplifier है और जैसा कि यहां पर आप देखेंगे इसका model नंबर PBT-1000 इसका model नंबर में शन किया गया है और यहां पर देखेंगे बाई जैसे कि होरन चलाना हो यहां पर होरन पर जैसे कि हम स्विच करके जैसे कि push up करके यहां पर इस पर प्रेस करेंगे तो यह निकल जाता है हमारा होरन चला सकते हैं और जैसे कि इसको दबा के हम अंदर की तरफ करके इसको अगर टोप पर चलाने चाहे तो ऐसे चला सकते हैं और जैसा कि यहां पर आप देखेंगे power limiter और जैसे कि light indicator और overload यहा आप करते हैं हमारा टोप उतना ही अच्छे से चलेगा यहां से आप पता कर सकते हैं और जैसा कि सब amplifier में ऐसे ही सेटिंग देखने को मिलता है बेस मीड टेबल जैसे कि यह लोग आप लोग जाने रहे वाई और यह amplifier overall हमको कुछ इस परकार से देखने को मिल जागी यह amplifier अभी कि साइम में कितना देखने को मिल जाएगा हमारी मार्केट में इस amplifier का जैसे कि काफी कम प्राइज में 1000 वाट का यह amplifier चार्ट टूप चलाने के लिए हमको देखने को मिल जाता है और काफी बेस्ट है काफी टिकाओं भी है आपकी चलाने को पर डिफेंट करता है आपक कि एक अच्छे डिलर से आप लेंगे तो इतने ही प्राइज रेंच भी यह 1000 वाट का अप्रिफायर आपको मिल जाएगा और चार्ट टूप चलाने के लिए यह काफी बेस्ट होगा यह अंप्रिफायर तो आई हो कि आपको अच्छी तो मालुम चलेगे हो जैसके इस amplifier के ब